हम सॉल्व करेंगे एसे सी एचेसल दोजार चॉबीस का फर्स्ट जुलाई का सीफ्ट बॉन का मैच का पीपर सो चली सॉल्व करते हैं तो फर्स्ट क्वेस्चन जो है हमारा क्वेस्चन दिया गहा है अ मैन स्पेंट 60% of his salary on household expenses 20% of his salary on rent and out of remaining salary he donated 80% to a trust if he is left with 20,000 and what is his salary तो देखो मान लेते हैं उसका जो salary वो 100% होगा जितना भी होगा वो तो 100% होगा salary 100% में से उसने 60% household पर खर्च कर दिया ठीक है remaining 40% था उसमें से 20% उसने rent दे दिया जो 20% remaining बचा था उसका भी उसने 80% 80% निकालते हैं 80% उसने क्या किया ट्रस्ट को donate कर दिया त्रस्ट को इसका 80% निकालो 20% का तो यह यह कट जागा यह 4 जा 25 जा यह 5 चूंका 20 होता है तो 16 जागा तो remaining था इसके पास 20% ठीक है 16% इसने donate कर दिया बचा कितना 4% और वहाँ पर दिया गया कि सेब कितना किया गया सेब कितना किया तो सेब 20,000 किया तो 4% जो है वो किस के बराबर हो जागा तो 20,000 के बराबर हो जागा तो 4 से इसको काटो 4 पचे 20 और यह तो 1% का value आगया 5,000 तो 20% का value कितना आएगा तो 5000 गुने 20 तो यह हो जागा एक लाख ठीक है अब हमें 100% का value निकलना है तो 20% का value एक लाख है तो 100% का तो multiply by 5 कर लेंगे तो 20% into 5 तो यह हो जागा एक लाख यह एक लाख हो गया into 5 तो यह हो जागा 5 लाख यह आगे हमारा answer इसमें हमने क्या किया एक बर summarize कर देता हूँ मानलों उसका salary जितना भी होगा वो तो 100% होगा 100% में से उसने 60% हाउस होल पर खर्च कर दिया और 20% रेंड को दे दिया और जो 20% था उसका remaining 80% उसने trust को donate कर दिया तो 80% हमने निकाल लिया 16 हो गया तो जितना total यह 20% था इसमें से 16% अगर उसने trust को donate कर दिया तो बचा कितना इसके पास 4% तो 4% ही तो इसका saving होगा ठीक है और उसने save कितना किया था 20,000 तो यह दोनों equal होगे 4% और 20,000 तो इसको equal कर दिया इसको हमने cut कर दिया cut करने के बाद हमने यह 100% का value निकाल दिया तो यह हमारा पांच लाग answer आ गया अब next question क्यों हम बढ़ते है question number two तो इस question में हमें दिया गया है कि A and B can do a work in 10 days and 40 days respectively how long it will take together to complete the work तो इसमें हमें दो लोग है A और B दो लोग है A जो है 10 दिन में कोई भी काम को पूरा करता है और B जो है 40 दिन में किसी भी काम को पूरा करता है तो यह होगा time तो time है तो हमें work find करना होगा 10 और 40 का अगर LCM लेंगे तो यह आ जागा 40 तो efficiency निकालना होगा तो हम लोग जानते है time is equal to work upon efficiency होता है तो efficiency निकालने के लिए work upon time हो जागा तो 40 upon 10 करेंगे तो यह 4 आ जाएगा और 40 upon 40 करेंगे तो यह 1 आ जाएगा इसमें बोला गया है कि अगर वो लोग 7 काम करेंगे तो 7 काम करेंगे मतलब A plus B अगर 7 काम करेंगे तो इनका efficiency कितना है 5 मतलब एक दिन में उन लोग 5 काम करेंगे 5 होगा तो total work कितने दिन में होगा तो total work के लिए T is equal to W upon E time is equal to work upon efficiency तो work कितना है 40 है एक दिन में 5 काम कर रहे है तो 5 होग पनियोटी 40 तो 8 days answer हो जागा हमरा अब next question के रुबढ़ते है fourth question में हमें दिया गया company has 5 plants of manufacturing spare parts each plant manufactures local quality and export quality what is the ratio of the production of local quality and export quality unit of the highest manufacturing plant इसमें बस हमें ratio find करना है जो local quality और export quality है highest manufacturing plant का उसका मतलब हमें पहले जो graph दिया गया है उसमें से जो सबसे ज़्यादा production कर रहा है कोई भी plant उसको find out करना है और उसका export और local quality का ratio लेना है तो देखो यहाँ पे हम पहले एका दिखते है तो एका हमें सबसे ज़्यादा लग रहा है 420 upon 140 एका सबसे ज़्यादा है तो एका सबसे ज़्यादा है तो उसको हम solve कैसे करेंगे तो पहले हमें local quality डालना है ठीक है लोकल quality upon export quality का ratio लेना है तो local quality है 420 export quality है 140 तो इसको अगर हम cut करते हैं तो 14,3 जब 42 हता है 14,3 यह 42 होता है तो तीन बार में cut ज़्यादा 3 हो तो यह 3 is to 1 answer आगा हमारे अब next question क्यों बढ़ते है next question में दिया गया the surface area of a cube is 486 cm square find the volume मतलब हमें surface area दिया गया है 486 cm square हमें उसका volume निकलना है तो surface area कितना है surface area 486 cm square तो हमें पता है surface area का formula surface area का formula था 6a square तो यह 486 cm square के बराबर हो जाएगा तो यहां से हम cut करते हैं तो cut करते हैं 6 से 6 से यह कितना बर में जाएगा च्छो अठे अड़ तालिस होता है च्छो एकम च्छो तो यह हो गया a square 81 cm square के बराबर आ गया तो यह बराबर कितना हो जाएगा तो यह 9 का square होता है तो 9 cm हो गया तो अब हमें volume निकलना है तो हमें पता है कि volume का जो formula है वो है a cube तो 9 का cube अगर हम करें तो 9 का cube होता है 729 739 cm cube तो यह होगा हमारा answer अब next question को देखते हैं तो next question में हमें दिया गया है what will be the latest value of x so that the 5 digit number 6 to 7 x 5 becomes divisible by 9 तो हमें एक 5 digit number दिया गया है 6, 2, 7, x, 5 तो हमें पताना है कि यहाँ पे x का कौन सा number हम रखें यहाँ पे x के लिए कौन सा number रखें जिससे यह 9 से divisible हो 9 से divisible हो जाए so 9 से divisibility का rule क्या है तो sum of digits जो होते है वो divisible होने चाहिए 9 से ठीक है so अगर यह divisible है तो यह divide हो जाएगा तो यहाँ पे हम x का कौन सा minimum value पूछा है यहाँ पे कौन सा value पूछा है minimum value पूछा है सब से कम कौन सा number रखें तो minimum value के लिए हम पहले देखते हैं 6 5 हो जाएगा 11 6 5 हो गया 11 और 2 7 हो गया 9 9 और 11 जोड़ो तो यह 20 हो जाएगा और यह 1 x बचे गया मतलब हम ऐसे भी जोड़ सकते हैं 6 प्लस 2 प्लस 7 प्लस x प्लस 5 तो यह आ जाएगा तो उम्हेरा 20 प्लस x तो हम यहाँ पे x का कौन सा value रखेंगे जो इसे डिवाइट कर देगा तो देखो इसके लिए हम क्या करेंगे 9 का table पढ़ेंगे तो 9 के table में 9 बंज़ा 9 होता है 9 to 0 18 होता है 9 3 जा 27 होता है फिर 36 होता है फिर 45 होता है तो तुम देखो यहाँ 20 है तो minimum value है 20 के nearest कौन सा value होगा कम तो होगा नहीं minus हम लगाने नहीं जा रहे है क्योंकि minus लगता नहीं तो यहाँ 27 है तो 20 में हम कितना जोड़ेंगे कि 27 हो जागा तो 20 plus 7 करेंगे तो x का value 7 हो जागा तो यह हो जागा हमारा answer तो अगर तुम यहाँ पर 7 करोगे तो 27 9 से 3 times में divisible है तो यह हमारा 7 answer हो जागा तो option number 3 जो है वो answer हो जागा अब हम next question क्यों बढ़ते है next question जो है speed distance time से related है इसमें देग है a motorcycle covered the first 60 km of its journey at an average speed of 40 km per hour the speed of the motorcycle for covering the rest of the journey that is 90 km was 45 km per hour during the whole journey the overall average speed of the motorcycle was so हमें average speed motorcycle का निकलना है तो देखो पहला जो यह 60 km चलता है question number 6 है तो पहला जो यह 60 km चलता है वो 40 km की speed से चलता है ठीक है 40 km per hour की speed से चलता है बचा हुआ remaining जो 90 km होता है वो 45 km के रफतार से चलता है तो यहां पर हम क्या करेंगे तो हमें average speed का formula पता है average speed क्या होता है तो total distance जो है upon total time होता है तो total distance कितना हो जागा तो 60 और 90 एड़ कर देने तो अब हमें time find करना है तो time के लिए formula क्या होता है तो time is equal to distance upon speed होता है तो distance कितना हो जागा तो यहां पर हमारा time one कितना हो जागा तो यह हो जागा हमारा 60 upon 40 यह distance हो गया यह speed हो गया प्लस में 90 upon 45 तो इसको हम solve करते हैं तो यह हो जागा 60 और 90 हो जागा 6 और 4 और 5 तो 150 हो जागा यह 150 और यह हो जागा तुम्हारा 9 गुने 60 LCM लोगे तो LCM आएगा 360 तो 40 से 49 जा होता है तो 9 into 60 हो जागा प्लस 45 से 36 कितने time में जाएगा तो यह जागा 8 times में 8 into 90 हो जागा तो जब इसको solve करोगे तो यह आजागा तुम्हारा 1260 बटा में 360 तो जब तुम काटोगे तो यह हो जागा तुम्हारा 6 times में जागा यह 21 times में जागा 6 से अगर काटोगे तो तो यह आगे 21 बटा 6 21 बटा 6 और अपॉन में यहां पे 150 हैं ही यह वाला ठीक है तो अब इसको सॉल्ब करते हैं 150 बटा में 21 इंटु 6 तो इसको जब सॉल्ब करोगे तो यह जगा 300 बटा में 7 और इसको जब काटोगे तो यह जगा 42 इंटीजा 6 अपॉन 7 तो यह हो जागा हमारा आंसर सो अप्शन नंबर 4 जो है हमारा आंसर हो जाए है तो अब चलते हैं next question की ओर इस question में दिया गया है कि simplification का question है 3 प्लस 28 डिवाइद बए 35 इंटु 15 प्लस 4 माइनस 3 इंटु 4 तो देखो तीन जोड 28 है भागा 35 है गुना 15 है जोड 4 है माइनस 3 है गुना 4 है तो अब इसको solve कैसे करेंगे तो देखो एकदम आसान सा तरीका है पहले board must नहीं हम जाते है कि division होता है फिर multiply फिर add फिर subtract होता है तो देखो तीन जोड 28 बटा 35 कर दो जोड 4 माइनस 3 गुनने 4 तो यह हो जागा तुम्हारा पांच से काटो यह तीन बार में सर्चम को 18 होता है तो यह हो गया thankful जोड चर्त ये 12 जोड 4 माइनस 3 गुने 4 तो ये हो गया 12 हो गया 12 हो गया और ये कितना हो गया तो ये हो गया 12, 4, 16, 16 19 हो गया तो 19 माइनस 12 करो गया तो ये हो जाएगा तुम्हारा 7 तो हमारा option number 3 जो है 7 वो answer हो जाएगा अब हम चलते हैं अपने next question की ओर मैस का question solve करना थोड़ा सा मुझकिल है लेकिन एक चीज़ासा है वो हमारा subscribe बटन तो हमारे चनल को subscribe कीजिए वीडियो अचला हो तो like कीजिए और अपने दोस्तों के साथ सेर कीजिए और हम quality का एक series ला रहे हैं जो कि किसी भी competition SAC के कोई भी exams हो गया है state boards की exams हो गया है उनका syllabus quality का cover कर देंगे हम so question number 8 देखते हैं तो इसमें दियाग है कि the percentage of students enrolled in different activity in school which are displayed in the left side pie chart the total number of student is 5000 in the right side pie chart the total number of girls is 1550 and their percentage break out break up enrolled in this activity the number of girls enrolled in craft from what percent of total number of student in the school तो हमें इस question में पूछा किया है जो लड़कियां है girls हैं जो craft में अपना form हिस्सेदारी ली है उनका total percentage of student से कितना percent है तो देखो तो इसको हम solve करते हैं total number of students कितने हैं तो 5000 है girls कितनी हो गई 1550 ठीक है 1550 तो 5000 टोटल girls है total strength है girls है 1550 तो minus करोगे तो number of boys आ जाए गई है तो इससे हमें कोई काम है नहीं हमें काम कितना है तो जो girls है 1550 वो जो craft में हिस्सा ली है तो craft में कितना हिस्सा ली है तो 22% तो 22% मिकलना है तो यह cut गया 2 से 11 बार में 2 से 5 बार में 5 से 3 बार में 31 गुने 11 हो गया तो इसको multiply करेंगे तो यह हो जाएगा हमारा 341 तो हमें बोला है कि यह जो 341 है यह overall का कितना percent है तो overall total हमारे पार system 5000 है 5000 गुने 100 कर देंगे इसको cut देंगे तो इसके बाद यह हो जाएगा हमारा अगर आप इसको divide करेंगे तो यह आ जाएगा 6.82% 16 मौलो 82% तो यह हो जाएगा 9 को देखते हैं तो 9 में दो equation दिये गए है straight line का equation है coordinate दिये गए है आपको दो line का equation है एक equation है x plus y is equal to 5 और दूसरा जो equation है x minus y is equal to 3 तो यह line p के लिए equation दिया गए और यह line q के लिए equation दिया गए तुम question पढ़के समझ सकते हो तो हमसे बोला गया है कि कौन से वो coordinates होगे कौन से वो coordinates होगे जो की common होगे दोनों line के लिए common ठीक है मतलब वैसे coordinates जो दोनों में आ है तो वैसे के लिए क्या करेंगे तो हम एक बार इस equation को add करेंगे एक बार subtract करेंगे पहले add करते हैं तो यह cut जागा y y cut जागा तो यह होगया 2x is equal to 8 हो जागा तो x is equal to 4 तो y कितना आ जागा तो अगर x 4 है x यहां 4 put करते हैं तो y कितना आगा तो y 1 आ जागा तो एक बार इसको subtract करते हैं दोनों equation को equation हम लिख लेगते हैं subtract में sign change हो जाता है तो इस बार x कर जागा 2y is equal to 2 आएगा तो y is equal to 1 आ जागा y is equal to 1 यहां put करोगा तो x is equal to 4 आ जागा answer तो coordinates क्या होते हैं x, y होते हैं ठीक है तो x का value है 4 y का value 1 4, 1 जो है यह हमारा answer हो जागा so option number 1 जो है option number 1 answer हो जागा हमारा जागा है a shopkeeper marks up the price of oil by 40% and uses a faulty machine which measures 50% less if the shopkeeper gives a discount of 32% the profit or loss percentages तो इसमें बोला है कि एक दुकानदार है वो 40% जो तेल है तेल का जो price है उसका 40% बढ़ा देता है ठीक है price और एक खराब machine use करता है जो कि 15% कम तॉलता है तो उसको फैदा हो रहा है दाम भी 40% बढ़ा दिया और machine का weight भी 15% कम कर दिया मतलब वो दाम तुम से पूरा का लेगा लेकिन तुमको कितना देगा तो 95% ही समान देगा लेकिन तुम्हें वो पता नहीं चलेगा क्योंकि ये बेमान swapkeeper है तो अगर वो discount देदेता है 32% का तो हमें बताने है कि loss या profit percent उसका कितना होगा तो देखो ये सब तुम ratio के मदद से भी कर सकते हैं ratio के मदद से swap करेंगे तो पहले initial देखो initial में कितना price था 100 रुपया था 100% था बढ़ा कितना 140, 40% बढ़ा है यहां से है तो ये 140 हो गया अब देखो वो 15% less तॉलता है 15% less तॉलता है मतलब कि 85% जो है सिर्फ वो 85% तॉलता है तो मतलब ये जो 85% है सिर्फ ये ही दे रहा है आपको जबकि देना चाहिए था कितना 100 और हमें डिसकाउंट 32% का दिया ठीक है तो अगर हमारा प्राइस 100 था तो 100 में 32 माइनस कर देंगे तो ये कितना आजाएगा 68 आजाएगा मतलब सो MRP अगर हम 100 मान लेते हैं तो इसमें 32% का जो डिसकाउंट मिला है हमको उसको कैलकुलेट करते हैं तो MRP 100 हो गया तो हमको खरीदी कितना पढ़ रहा है 68 तो इन तीनों को हम सॉल्व करते हैं तो 00 कट गया ये 0 ये 0 कट गया इससे ये कट गया और काटेंगे हम इसको तो ये हो जाएगा आपका 7 बार में जाएगा ये 5 बार में जाएगा तो 85 गुने 5 करेंगे तो ये आजाएगा 425 रेशियो और 60 गुने 7 करेंगे तो ये 776 आ गया यहां से यहां का डिफरेंस यह माइनस यह करेंगे तो यह आगा 51 जो है वो और यह हमारे क्या है यह CP हो जाएगा ठीक है यह SP हो जाएगा क्योंकि यह initial का बात कर रहा है और यह final का तो 51 हो गया difference और तो हमें profit यह loss percent निकलना है तो 51 हो गया और हमें CP पता है कि 425 है इंटू 100 कर देंगे और यहां से अगर हम इसे काटते हैं तो यह आजागा 12% profit अब profit हमने क्यों कहा कि CP देखो कम है 425 है और SP जादा है तो यहां पर यह profit ही होगा तो हमारा option number one जो है 12% profit आंसर हो जाएगा और हम चलते है next question के और next question में दिया गया है students और 5-6 students के नाम दिया गया और 6-7 subjects है उनके marks दिये गया उन्होंने कितने कितने percent हर subject में हासिव कहिए दिये गया हमें बताना है कि Mohan जो है मोहन ने कितने percent marks को obtained किया है मोहन का हम देख लेते है मोहन ने कौन-کौन से subject का exam दिए è, physics दिया है math दिया है, music दिया है hindi दिया है, botany का दिया है physics का total marks है 300 maths का हो गया 300 music का 100 hindi का भी 100 हो गया और botany का 200 हो गया सो इसमें उसने score कितना किया है तो मोहन ने इसमें 80% score किया है इसमें उसने 60% score किया है इसमें 70%, इसमें 95%, इसमें 80% तो अगर 300 का तुम 80% निकालोगे तो ये हो जाएगा तुम्हारा इसका value ऐगा 300 गुने 80 बटा में 100 तो इसका value तुम्हारा आजागा 240 300 का 60% निकालोगे तो हो जाएगा 180 100 का 70% 70 होता है, 100 का 95% 95 होता है 200 का 80% होता है, 160 तो अगर इन सब को तुम जोड़ो क्यों जोड़ोगे? क्योंकि हमें उसका total percentage निकालना है कि उसका marks आया कितना है तो obtained marks upon total marks करेंगे तो ये अगर तुम जोड़ोगे तो ये आजागा 745 total marks कितना होगे? 3, 3, 6, 6, 2, 8, 8, 2, 10 तो 745 बटा में 1000 क्योंकि 1000 total marks है total और obtained इतना है obtained upon total marks into 100 करेंगे तो इसका percentage आ जाएगा इसे हम cut करते हैं तो ये हो गया 74.5% उसने score किया है तो option number ये है 3 तो 3 option number हमारा correct answer हो जाएगा अब question number 12 को देखते हैं तो इसमें दिया गया है कि एक राधी का request cashier of a bank to get her coin leave offer check देखो उसका एक check है उसका check है 1845 रुपए का check है उसका उसने राधी का ने request किया कि उसे 5, 10 और 20 रुपए के coins दिये जाएं किसके कितने ratio में उसे मिले 3, 5 और 7 के ratio में उसे मिले ठीक है अब पहले हम calculate कर लेते हैं कि total उसके पास कितना ratio के हिसाब से उसको कितना पैसा मिलेगा तो ratio को हम solve करते हैं तो 25 यह 15 यह 10 पचे 50 20 सत्य हो गया तुम्हारा 140 इन तीनों को हम जोडते हैं तो यह हो जाएगा तुम्हारा 205 तो देखो यह 205 जो है यह suppose कर लो यह कितना तुम्हें मिला था तो यह तो 357 ratio में है तो ratio में है तो तुम्हारा लेट कर लो यह 7x था यह 5x था यह 3x था तो यहां भी 1x आ जाएगा तो यह total हो जाएगा 205x तो हमें नहीं पता कि उसे कितने 5 रुपे के coin मिले है 10 रुपे के coin मिले 20 रुपे के एक्स बराबर 9 हो गया तो हमें निकालना है पांच रुपए का कोई कि पांच रुपए वाला कितना उसे मिला तो फाइफ रुपीज वाला थ्री एक्स है तो थ्री एक्स तो थ्री इंटू 9 करेंगे तो 27 आ जाएगा मतलब कितना रुपए हो जाएगा 135 रुपए हो जाएगा तो यह हो जाएगा हमारा आंसर अब हम नेक्स्ट क्वेशन को देखते हैं तो नेक्स्ट क्वेशन में दिया गया है कि कि in how many years the simple interest of the sum of money is equal to the principal at the rate of 26 upon 7% पर है ना मतलब बोला गया कि कितने सालों में जो sum of money interest का मीले गा है उसको जो कि principal amount के बराबर हो जाएगा मतलब जीतना तुमने पैसे लगा है उसके बराबर हो जाएगा तो देखो rate उसको कितना मिल रहा है rate of 26 upon 7 मिल रहा है तो उसने बोला कि principle जो है sum of money के बराबर होना चाहिए मतलब simple interest के बराबर होना चाहिए simple interest का formula क्या है principle rate into time upon hundred एसा है किसके बराबर हो गया है principle के तो p is equal to p into r into t p p cut गया और upon hundred है ठीक है so यहाँ से हम calculate करते है तो p हमें नहीं पता है r हमें पता है तो r इसको solve कर गया तो यह हो जागा 20 बटा 7 तो 20 बटा में 7 हो गया और time हमें नहीं पता time हमें निकलना है और p p काटे है तो यहाँ पे 1 बच जाएगा और into hundred यहाँ पे formula हो जाएगा 20 पचे 100 होता है 5 सते 35 होता है और यह p तो cut चुका है sorry तो 5 सते 35 होता है तो time बड़ाबर हो जाएगा 35 years तो यह हो जागा हमारा answer option number 3 answer हो जाएगा next question को देखते हैं तो इसमें बताएगा कि अरुन का salary जो है पहले 50% कम हो गया 50% कम हो गया तीक है उसके बाद उसका salary जो है 50% increase हो गया तो हम percentage change का formula लगा देते हैं percentage change का formula होता है x plus y plus x y upon 100 होता है percentage change का formula ठीक है तो यहाँ से हम इसे निकालते हैं तो यह हो जाएगा plus 50 into minus 50 upon 100 तो यह two times में जाएगा यह पचीस बार में जाएगा पचास पचास कर जाएगा यह minus यह plus में है तो यह हो जाएगा minus 25 तो minus यहाँ पर loss दिखाता है तो मतलब उसको 25% का loss हो चुका है यह हो जाएगा हमारा answer अब हम next question की और बढ़ते हैं तो next question में देखो दिया गया कि PG, PhD, MPL मतलब कुछ subject दिया गया है उसमें percentage दिया गया कि कितने लोग कितना student उसमें है तो हमें बताना है कि कौन से दो डिग्रिया में number of student same है तो इसे हम by option करते हैं तो इसको हम by option try करते हैं तो by option करते हैं तो PG और PhD डिग्री को अगर हम देखते हैं तो PG में है 39% और PhD में 9% तो यह 48% हो गया ठीक है 48% और अगर others में देखें तो वो भी कितना है 48% और अगर हम यह पहला option होगी है यह दूसरा option होगी है PG plus M fill को देखें तो इसमें हमारा PG का होगी है 39% और यह 4% तो यह हो जाएगा हमारा 43% तो यह दोनों क्योंकि match कर रहा है तो हमारा option हो जाएगा PG plus PhD तो यह हमारा answer हो जाएगा अब चलते हैं next question की next question में दिया गया the shopkeeper decide to raise the mark price of an article by 40% how much percentage discount should be मतलब उसने mark price जो MRP जो है वो 40% बढ़ा दिया मालो MRP पहले 100 था तो अब selling price में 40% का ब्रिदी हो गया तो यह हो जाएगा 140 ठीक है तो अगर हम 40 बटा में 140 करें 140 क्यों क्योंकि 40% का हमने इसे में व्रिदी किया है into 100 करें तो यह हो जाएगा 200 by 7 यह कट जाएगा 2 times में यह 7 times में तो यहां से हमारा answer आजाएगा 28 दस में लोग 5 साथ परसेंट तो 28 इंटीजर 4 बटा साथ हो जाएगा हमारा answer next question में दियेगे जो मोहन है उसका sale जो है पहले साल 12% इंक्रीज होता है दूसरे साल 15% इंक्रीज होता है उसका present sale है तो इसको दो साल बात कितना sale हो जाएगा तो देखो पहले हम percentage निकालते है कि उसको overall कितना percent का increase होगा 12% का पहले होगा 15% का बाद में 12-15 अपन में 100 करेंगे इसको हम कट करते हैं तो यह 6 times में ही हो जागा 50 times में यह 10 times में यह 3 times में यह 5 times में यह 2 times में यह 3 times में तो हमारा हो जाएगा 27 जो 9 बटा में 5 आजएगा 15 और 12 27 हो जाएगा तो यहां से यह हो जाएगा 28.8% तो यह increase percent हुआ कितना percent increase हुआ तीप है यह increase हुआ तो पहले से वह 100% था उसमें increase हुआ 28.8% का तो यह हो जाएगा 128.8% So, 128.8% जो है उसी का value कितना दिया है 1,888,800 So, इसको अगर हम cut करते हैं तो यह हो जाएगा 1,000 So, एक बराबर 1,000 हो जाएगा 1% बराबर 1,000 So, 100% बराबर कितना होगा 1,00,000 हो जाएगा तो यह हो जाएगा हमारा answer सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए सेव कीजिए